हाई गाई, वेलकम टू माई चैनल, आज हमनों बात करेंगे स्माल स्वीच गर के बारे में, यानि कि LB स्वीच रेक जो क्यूबिकल होता है, उसमें किस तरह से पावर फेडिंग होता है, यह देख सकते हैं आप सामने में, यह हमारा यह एनालोग आमेटर है, यह एम से भी स् एकोडिंग टू पावर, जितना हमको पावर चाहिए, उस ही हिसाब से यह बनाएगे, यह देखे, सामने में वॉल्ट इमेटर है, यह वॉल्ट और यह किलोवाट है, कितना किलोवाट हम फेडिंग कर रहे हैं, मॉटर लोड के लिए, चार सारा चीज हमको इसमें दिखा द कर रहे हैं, तो अभी पावर फेडिंग हो रहा है, इस ब्रेकर से और मॉटर चल रही है, यानि कि जो भी लोड हम इससे फेडिंग कर रहे हैं, वो लोड ऑपरेट हो रहा है, तो अभी इसको हम बोल सकते हैं, नॉर्मल कंडिशन, और यह सामने में आपको दिखाए देगा, कि किस तरह से यहां पर दिखाए गया है, तीन आपको मिलेगा, उसके बाद यहां बद देख सकते हैं, टेस्ट बटम भी है, आप भी है, और आटो मॉर्ड, मॉनिवल मॉर्ड, जो करना इस कर सकते हैं, यहां रिसेट भी है, अब सामने में जो दिख रहा है आपको, ग्रीन पर का ground fault relay है, और यह दोनों में timer है, एक current है, अभी जो घृ कर रहा है, उपर में वो current है, fault कर याने कितना fault में, हम कितना current trip करेंगे इसके लिए, यह fault दिया गया, ठीक है, धन निची में आप देख सकते है, relay setting करेंगे, याने कितना current, आवर current जाएगा था हम उसको tripping करेंग यह सारा हम manually set कर सकते हैं और automatically भी हम लोग set कर सकते हैं अभी जो DCS में है वो automatically वहाँ पर software है जिस वज़ा से अलड़ी अप्डेट करता है उसी हिसाब सब्सक्राइब कमांड काम करता है तो जहां पर यहां देखने हैं जो नीचे देख रहे हैं वो टाइमिंग है कितना टाइम यहां पर यहां पर यहां पर यूज करेंगे तो यहां auto भी है manual में अगर हम auto में डाले हैं तो manual वर्क नहीं करेगा और manual में डालेंगे तो इसके लिए हम यहां देख सकते हैं और जिस सामने में जो दिखरा यह यहां फॉल्ट के लिए है जब फॉल्ट होगा तो वह light glow लिए है और सामने में अभी जो अब आगे देखना चाहेंगे यह सारा ब्रेकर है जो हम लोग इसको इन फी मोटर यानिकर 415 वोल्ट के लिए हम लोग फॉर हन्रेड़ट फुट्टी वोल्ट के लिए हम लोग यूज करते हैं जो भी मोटर है चोटा मोटर जो भी हम लोग का यूज करते हैं और यह अबीबी कंपनी का है औरिम्यून इंस्यूम मोडल का यह बनाए गया है तो यह एक यह एक फरसन है एक यह यूज कर रहे हैं, और यह यह जो क्यूबीकल है यह बहुत फ्लक्सिल अबहुत अच्छा है किसी तरह का problem होता है according safety भी यह सही है तो आप इसमें देख सकते हैं कि किस तरह का यहां पर वार्क कर रहा है तो उपर में जो देख रहे हैं इसका जो out going यह वह उपर की तरफ से उपर तरफ से जो भी है वो आपका पावर जाएगा लोड के लिए जो भी प्लांट में यूज कर रहे हैं और नीचे से इसका फेडिंग हो रहा है और इसी के हिसास है जो पार्ट बाइप ओके गाई मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब किजिए और लाइक और कॉमेंट करिए और किसी भी तरह से प्रोड़ाम है जरू हमको बताए थैंक्यू फर वाचिंग